प्रिय छात्रों नमस्कार, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको class 10th का मैथ का एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन के हल करके बताऊंगा। क्वेश्चन है ग्राफीय विधि से समीकरण युग्म का हल करना। इसमें है दो समीकरण, एक है four x minus five y बराबर ट्वेंटी एवं सेकेंड समीकरण है three x plus five y बराबर फिफ्टीन को हल करना है। काफ़ी आसान है, देखते हैं तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा और एग्जाम में आपके पाँच नंबर पक्का है। अगर इस वीडियो को देखते हैं तो लगभग हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अच्छे से ज़रूर देखिए। तो चलिए सबसे पहले तो आपको समीकरण का मान निकालने आना चाहिए, ठीक है ना। अगर मान निकालने आएगा तब आसानी से आप Graph आप खींच लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मान में ही गलती कर देते हैं तो उसको से Graph क्या सही बनेगा। इसीलिए पहले आप मान सही सही निकालिएगा, ठीक है ना। उसके बाद तो आप आसानी से कोई भी Graph खींच लेगा। सबसे बड़ी समस्या मान में ही स्टूडेंट को होता है, ठीक है। तो चलिए इसको मान निकाल लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले दो समीकरण है, एक कितना है four x minus five y बराबर ट्वेंटी, इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं, और एक है three x plus five y बराबर फिफ्टीन, इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब देखिए क्या करना है, आप कम से कम Graph खींचने के लिए ना दो मान निकाल लीजिएगा। कितना मान निकालिएगा, दो, ठीक है। यह x है और यह y है, और इसको हम फर्स्ट समीकरण लिख देते हैं four x minus five y बराबर बीस। तो देखिए पहला समीकरण है four x minus five y बराबर बीस, इसमें आपको मान रखना है x या y, किसी भी एक चर को आप मान रख सकते हैं, अपना मन से जो मन है वही रखिएगा, ठीक है ना। हाँ, कोशिश कीजिएगा कि छोटा सा रखे, ताकि आप मान लीजिए कि बार आप ऐसा रखें कि पचास आ जाए, तो पचास इतना लंबाई आपको Graph पर तो होगा नहीं, ठीक है ना। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप कम मान रखिएगा। तो चलिए समीकरण एक में y का मान जीरो रखते हैं। क्या रखते हैं, जीरो रखने, जीरो रखने पर समीकरण एक में, एक में y बराबर क्या रखने पर, जीरो रखने पर, ठीक है। तो इसमें देखिए समीकरण एक है five four x minus five y बराबर ट्वेंटी, इसमें क्या करना आपको फोर एक्स और पाँच वाई के जगह जीरो रख देना है बराबर ट्वेंटी। तो फोर एक्स फाइव में जीरो से गुना करेंगे जीरो बराबर ट्वेंटी, तो एक्स बराबर आपको बीस, इधर जीरो गया और ये चार से भाग दे देंगे तो कितना होगा, एक्स बराबर चार पंचे बीस, ठीक है। अगर आप y के मान जीरो रखे हैं तो देखिए यहाँ बीस है और ये चार बट्टे में हो गया तो चार से भाग देंगे तो पाँच, यानी x y के मान जीरो रखे हैं तो x के मान कितना आया है, पाँच आया है फर्स्ट समीकरण में। अब देखिए अगर मान लेते हैं हम x के मान जीरो रखते हैं, किसका मान जीरो रखते हैं, x के मान जीरो रखते हैं, ठीक है, तो y के मान कितना आएगा। अब लिखते हैं समी किसी मान, किसी भी चर को मान आप रख सकते हैं। अब लिखते हैं समीकरण एक में x बराबर जीरो रखने पर, एक मान आप दोबारा नहीं रख सकते हैं। मान लीजिए आप y के मान जीरो रखें फिर y के मान जीरो रखेंगे, या x के मान पाँच रखेगा फिर ये जीरो आ जाएगा, तो ये दोनों मान फिर नहीं रखेगा। x के मान आप कभी पाँच नहीं रखेगा, y के मान जीरो नहीं रखेगा। तो x बराबर जीरो रखने पर तो four x minus five y बराबर बीस, फोर गुने x के मान कितना रखना है, जीरो माइनस फाइव वाई बराबर बीस, तो जीरो माइनस फाइव वाई बराबर बीस, तो y बराबर आपको होगा बीस, तो माइनस पाँच से भाग इसमें हो जाएगा, तो y बराबर आपको माइनस चार आएगा। ठीक है, जीरो रखे तो y के मान कितना आया है, माइनस चार आया है। तो चलिए यह लिख लेते हैं। X के मान जीरो रखे तो y के मान कितना आया है, माइनस चार आया है। तो यह दो मान हो गया। अब दूसरे समीकरण में आप निकालिए, मान निकालिए, इसी तरह से दो मान निकालिएगा, कोई भी मान रख सकते हैं। ठीक है, इसमें हाँ, इसमें आप फिर मन है जीरो रखिए, जी कुछ भी रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है ना, एक्स वाई। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, पहले x के मान इसमें जीरो रखते हैं, x के मान जीरो रखने पर तो लिख लेता हूँ समीकरण, समीकरण दो में, दो में x बराबर जीरो रखने पर तो three x plus five y बराबर पंद्रह, x के मान जीरो रखना है तो तीन गुने जीरो पाँच वाई बराबर पंद्रह। अब जीरो में तीन से गुना करेंगे जीरो, पाँच वाई बराबर पंद्रह। अब देखिए जीरो है तो इधर डायरेक्ट पाँच वाई होगा, इधर पंद्रह, और अब y बराबर पंद्रह हुआ, ये पाँच से भाग हो जाएगा y में, ठीक है, क्योंकि गुणांक है तो y के मान हो जाएगा आपको पाँच तिहाई पंद्रह। अब पता हो गया कि अगर हम x के मान जीरो रखे हैं तो y के मान तीन आया है। ठीक है, तो हम यहाँ लिख लेते हैं बॉक्स में, जीरो रखे हैं तो x के मान y के मान कितना आया है, तीन आया है। अब देखिए फिर अपना मन से अब रखिए, अब y के मान जीरो रखते हैं, ठीक है ना, y के मान जीरो रखते हैं, समीकरण दो में y बराबर जीरो रखने पर, जीरो रखने पर आपको Graph को कॉपी एग्जाम में मिलेगा, ये बात की टेंशन आप नहीं लीजिएगा, ठीक है ना। तो आपको सेकेंड पेज जो हिंदी वाला होगा उसमें आपको इस तरह से मान निकालना है, फिर Graph वाला में Graph बना देना है, ठीक है। रखने पर तो देखिए three x plus five y बराबर पंद्रह और थ्री एक्स फाइव के मान जीरो रख देंगे क्योंकि जीरो रखे हैं, ठीक है। तो जीरो थ्री एक्स पाँच में जीरो से करेंगे जीरो बराबर पंद्रह, यहाँ पंद्रह होगा, ठीक है। और पाँच में जीरो से गुना करेंगे जीरो बराबर पंद्रह, तो एक्स के बराबर हो जाएगा पंद्रह, और इधर तीन गुना में भाग हो जाएगा तो एक्स के मान कितना होगा, तीन पचे पंद्रह। यानी आपको अब पता हो गया कि अगर y के मान जीरो रखे हैं तो x के मान कितना आया है, x के मान आपको पाँच आया है, ठीक है। तो आप इसी तरीके से आसानी से मान निकाल सकते हैं। देखिए इस मान को रखने के बाद एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि जो मान रखे हैं वो सही है ना, क्योंकि अगर ये गलत हुआ तो आपको पूरे Graph खिचड़ी हो जाएगा, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए पहले आप क्या कीजिएगा, इसको चेक कर लीजिएगा और सही सही शांत दिमाग से इसमें मान रखिएगा, समझ गए ना। यही यहीं तक मेन खेल है, इसके बाद आप दो मिनट में Graph खींच लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अब Graph कैसे खींचना है, ठीक है। इसके लिए मैं आपको Graph पेज पे बनाता हूँ। तो देखिए इस तरह से आपको Graph का पेज रहेगा और इधर से एक इस तरह से hindi का पेज रहेगा। तो आपको इस पर मान निकालना है जो मैं अभी निकाला हूँ, और इस पर आपको Graph खींचना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि Graph कैसे खींचते हैं, काफ़ी आसान है, आप बिल्कुल कुछ देर इस वीडियो को देखिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कार्तीय तल बना लेना है, ठीक है ना। कार्तीय तल आप पढ़े होंगे नियामक ज्यामिति में, ठीक है, उसको बना लेना है। और आपको एक बात ध्यान में रखना है, आपको पेंसिल से बनाना है ताकि आप गलती करें तो सुधार सके, ठीक है ना। इसीलिए आप हमेशा Graph पेंसिल से बनाइएगा, ठीक। तो यह हुआ एक बना लिए हम। अब देखिए सेकेंड इधर से बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से आपको कार्तीय तल बना लेना है। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कैसे बना, बनाया जाता है। और इसमें आपको यहाँ जो मूल बिंदु, यहाँ जीरो, यहाँ वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री, यहाँ फोर, यहाँ फाइव, यहाँ सिक्स, यहाँ सेवन। एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर मान लीजिए आप मान निकाल लें और y अक्ष पर आपको एक मान y का मान दस आ गया, तो यह y वाला यह है, तो इसको आप हमेशा बढ़ा दीजिएगा, ठीक है ना। और जो कम आएगा उसको कम कर दीजिएगा, ठीक है। इधर क्या होता है माइनस वन, इधर minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, जहाँ तक हटेगा वहाँ लिख दीजिएगा। Minus one, minus two, minus three, minus four, ऊपर होता है plus one, plus two, plus three, plus four, plus five होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप मान रख लीजिएगा। यहाँ बोलते हैं जिधर निगेटिव है उधर एक्स डॉट बोलते हैं, इधर एक्स बोलते हैं, ऊपर वाई बोलते हैं और वाई डॉट नीचे बोलते हैं, ठीक है। तो यह मान आपको इस तरह से रखना है, इसमें यह रखने आ गया तो आप आसानी से बना लीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपको मान रखना है, आपको पता है कि मान क्या है, एक्स के मान पाँच है और वाई के मान जीरो है। तो एक्स अक्ष यह है तो यहाँ प्लस पाँच यहाँ होगा और वाई के मान किधर होगा जीरो, वाई अक्ष ई है तो इसका जीरो यहीं आएगा, तो इसका बिंदु यहीं हो जाएगा पाँच जीरो। पहले एक्स लिखेंगे उसके बाद वाई लिखेंगे। एक बार और देखिए, देखिए एक्स अक्ष पर प्लस पाँच था, वाई अक्ष पर जीरो, यही है ना, तो इसके सामने सामने यही ना आएगा, तो यहाँ लिख दिए पाँच जीरो। उसके बाद देखिए एक्स के मान जीरो है, वो y के मान माइनस चार है, तो x के मान जीरो यहाँ होगा और y अक्ष ये है तो यहाँ माइनस चार नीचे ना है तो नीचे या इसके सामने सामने यहाँ है, ठीक है, जो जीरो माइनस चार है, ठीक है, समझ गए। X के मान जीरो यहाँ है और y के मान माइनस चार, तो y अक्ष यहाँ है ना, तो y के मान माइनस चार यहाँ है, ठीक है ना। अगर एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, यहाँ अगर मान लीजिए पाँच रहता तो पाँच देते और y के मान तीन रहता प्लस तीन, तो पाँच और तीन इसके सामने सामने यहाँ आता तो यहाँ बिंदु देते, ठीक है। तो फर्स्ट हो गया और फर्स्ट को आप इसको मिला दीजिए, ठीक है ना, इस बिंदु को क्या कीजिए, मिला दीजिए। तो इसको स्केल की सहायता से मिलाइएगा। तो चलिए मिला देते हैं। बिंदु देखिए बिल्कुल जो बिंदु है उसको सीधे सीधे मिलाइएगा, थोड़ा भी टेढ़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब मिला देते हैं, बिल्कुल सीधे से मिलाइएगा। तो चलिए मिला देते हैं बिल्कुल सीधा। तो यह हो गया आपको एक समीकरण का, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देंगे, एरो दे दीजिएगा, जहाँ एंड होगा वहाँ एरो दे दीजिएगा, ताकि इसको हम जितना मन उतना बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो कौन समीकरण के था, four x minus five y बराबर ट्वेंटी के था, तो यहाँ ट्वेंटी लिख देंगे। एक बात ध्यान में रखिएगा, हमेशा आप इसको सीधे, जैसे यहाँ भी इस पर जो कार्तीय तल भी बनाइएगा ना, तो वहाँ भी कहीं मोटा पतला नहीं होना चाहिए, एक रंग होना चाहिए। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए सेकेंड समीकरण कितना है, x के मान जीरो है, y के मान तीन है, x के मान जीरो और y के मान प्लस तीन, तो y x के मान जीरो यहाँ होगा, y के मान प्लस तीन, तो यहाँ होगा, यहाँ आपको हो जाएगा जीरो तीन, ठीक है। उसके बाद देखिए y के मान, x के मान पाँच है, y के मान जीरो है, तो x के मान पाँच यहाँ हुआ और y के मान जीरो यही होगा, यानी इसका भी पाँच जीरो यही होगा, ठीक है। तो इसको क्या कीजिए, मिला दीजिए, फिर तो इसको भी मिला देता हूँ, बिल्कुल सीधा मिलाइएगा, ठीक है। पटरी रखिएगा और बिल्कुल जैसे है यहाँ ऐसे बिल्कुल सीधा मिला दीजिएगा। तो चलिए मिलाता हूँ, तो मैं मिला दिया इसको, ठीक है ना। इसी तरह से आप मिला दीजिएगा। और यह समीकरण कितना था, three x plus five y बराबर पंद्रह, यह दोनों समीकरण रख दिए। एक बात आप ध्यान में रखिएगा, अगर आपको डायरेक्ट कहे कि Graph खींचे तो आप इतना खींचकर छोड़ दीजिएगा, इसके आगे कुछ भी नहीं लिखना है। अगर आपको फिर कहे कि ग्राफीय विधि से हल करना है तो वहाँ आपको एक्स वाई के मान लिखना होगा। तो एक्स वाई के मान इसमें कौन होगा, चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए यह दोनों रेखाएं यहाँ पे मिलती है ना, दोनों रेखाएं यहाँ मिली है, जिसका निर्देशांक पाँच जीरो है, यानी भुज पाँच है और कोटि जीरो है। तो अतः यहाँ x का मान हो गया, अतः एक्स बराबर पाँच और वाई बराबर जीरो, ठीक है ना, यही इसका आंसर हो गया। हाँ, एक बात और मैं बता देता हूँ, मान लीजिए यहाँ नहीं मिलकर कोई बिंदु यहाँ मिला, यहाँ दोनों तरफ से इधर दोनों रेखा यहाँ पे मिली, ठीक है ना, तो इसके लिए देखिए यहाँ अगर आठ है और इधर दो है तो इसका आंसर हो जाएगा आठ, एक्स के मान आठ और वाई के मान दो हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप आसानी से बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में मेरे दोस्त पास शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।